हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है इक्कीस नवंबर 2022 और आज की 12 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। तो दोस्तों ये कुछ यहाँ पे अपडेट्स हैं, बाकी की आपको वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। चलिए फिर शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में पिछले कल की बात करें तो एक सौ सैंतीस परसेंट यहाँ पे टेस्टेड हुए हैं, नौ की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, चार रिकवर हुए हैं यानी कि ठीक हुए हैं। और टोटल एक्टिव केसेस की दोस्तों यहाँ पे बात करें तो ट्वेंटी नाइन यहाँ पे एक्टिव केसेस हैं। तो ये कल की रिपोर्ट है, ये आप इधर देख सकते हो। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये ही, राशन डिपो में शहद, च्यवनप्राश और मसाले देने से पीछे हटी कंपनियां। राशन के डिपुओं में कंपनियां उपभोक्ताओं को रोज़मर्रा के सामान उपलब्ध कराने से तौबा कर रही हैं। डाबर कंपनी ने डिपो में च्यवनप्राश, शहद, ग्लूकोज और टाटा कंपनी ने मसाले देने की बात कही थी, लेकिन डिपुओं में यह सामान उपलब्ध नहीं हो रहा है। बताया जा रहा है कि ये कंपनियां पंद्रह से बीस फीसदी कम रेट पर सामान देने में आनाकानी कर रही हैं। भाजपा सरकार ने लोगों को सस्ते दामों में रोज़मर्रा की वस्तुएं उपलब्ध करवाने के लिए नामी कंपनियों से एम ओ you sign किए थे, लेकिन यह मामला बीच में ही लटक गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, कर्मचारी चयन आयोग के तीन नए सदस्य आज लेंगे शपथ। तो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के तीन नए सदस्य सोमवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे पद एवं गोपनीयता के शब्द लेंगे, शपथ लेंगे और शपथ ग्रहण समारोह आयोग के सभागार में होगा। नवनियुक्त सदस्यों सेवानिवृत्त एच ए एस अधिकारी पी सी केला, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला से सेवानिवृत्त प्रोफेसर बी के वैद्य और एस जे बी एन से सेवानिवृत्त senior additional general manager Rakesh Bhardwaj को आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर संजय ठाकुर जो है शपथ दिलाएंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और पूरा आप इधर देख सकते हो। ओके, ये पूरा कुछ इस तरह से है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में सीबीआई अब एफआईआर दर्ज करने की तैयारी में। तो हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले में सीबीआई जल्द ही मामला दर्ज कर सकती है। सीबीआई ने कांगड़ा, सोलन पुलिस और सीआईडी से रिकॉर्ड और स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बीते सत्रह मई को पेपर लीक मामले में सीबीआई से जांच करवाने का फैसला लिया था, लेकिन अब सात माह बीतने जाने के बाद सीबीआई ने पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले की जाँच के लिए रिकॉर्ड मांगा है। पेपर लीक मामले में सरकार ने विशेष जांच टीम एसआईटी का गठन किया है। एसआईटी अब तक एक सौ तिरासी आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। कई आरोपियों के खिलाफ कोर्ट में चार्जशीट भी दायर की गई है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। क्या है मामला, तो ये आप सभी को पता होगा पुलिस भर्ती का जो मामला था उसी की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमस्खलन की चपेट में आने से शिमला का पर्वतारोही लापता, अब हेलीकॉप्टर से खोजेंगे। अटल टनल के साथ लगती फ्रेंडशिप पीक की चढ़ाई करते हुआ हादसा। तो हिमस्खलन वाली जगह जोखिम भरी होने से थाना प्रभारी की अगुवाई में गया रेस्क्यू दल खाली हाथ लौटा। हिमाचल में 26 तक मौसम साफ रहने के आसार। तो यहाँ पे अटल टनल के रोहतांग के साथ लगती फ्रेंडशिप पीक में हिमस्खलन की चपेट में आने से शिमला का एक पर्वतारोही लापता हो गया है। मनाली पुलिस थाना प्रभारी की अगुवाई में एडवेंचर टूर ऑपरेटर एसोसिएशन के रेस्क्यू दल ने तलाश की, लेकिन हिमस्खलन वाली जगह जोखिम भरी होने पर दल वापस आ गया। अब सोमवार को हेलीकॉप्टर से तलाश की जाएगी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। मदर डेयरी का दूध दो रुपये तक महंगा। डेयरी मदर डेयरी ने सोमवार से दिल्ली एनसीआर में दूध की कीमतें फिर बढ़ा दी हैं। फुल क्रीम दूध में प्रति लीटर एक रुपये और टोकन दूध के दाम में दो रुपये की वृद्धि हुई है। दिल्ली एनसीआर के एक लीटर फुल क्रीम दूध चौंसठ रुपये में व टोकन दूध पचास रुपये में लीटर मिलेगा। एक साल में चौथी बार दूध के दाम बढ़ाए गए हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। सत्ताईस शहरों में अठारह हज़ार से अधिक विद्यार्थियों ने दी परीक्षा। दोस्तों बात हो रही है कौन सी परीक्षा की, तो ये छात्रवृत्ति परीक्षा जो होनी थी अतुल माहेश्वरी परीक्षा, उसकी यहाँ पे बात हो रही है। तो प्रयागराज के रानी रेवती देवी इंटर कॉलेज में रविवार को छात्रवृत्ति परीक्षा देने पहुंचे छात्र, तो आप इधर देख सकते हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये ही। लेट लतीफ़ी एथलेटिक्स, बॉक्सिंग और जूडो खेल में प्रशिक्षण के लिए छः माह से इंतजार कर रहे खिलाड़ी। खेलो इंडिया का केंद्र शुरू न होने से दांव पर खिलाड़ियों का भविष्य। अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर मिलेगी ट्रेनिंग। खेल सेंटर के लिए अभी भवन भी तलाश रहा, अभी भी अभी भवन ही तलाश रहा विभाग। बिलासपुर में खेलो इंडिया सेंटर के शुरू नहीं होने से प्रदेश के नब्बे खिलाड़ियों का भविष्य दांव पर है। ये खिलाड़ी करीब छः माह से सेंटर शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं। खेल विभाग सेंटर शुरू करने के लिए भवन की तलाश में जुटा हुआ है। साल 2019 में जिला युवा सेवाएं एवं खेल विभाग को खेलो इंडिया सेंटर के तहत स्वीकृत हुआ था। कोरोना के चलते इसे शुरू में करने में देरी हुई। इस साल जून में सेंटर ऑफ सेंटर को लुहणू स्थित वाटर स्पोर्ट्स के सेंटर के भवन में शुरू करने की योजना जारी की गई थी, लेकिन वाटर स्पोर्ट्स के खिलाड़ियों के विरोध पर इसे वापस लेना पड़ा। इसके बाद सेंटर शुरू करने का मामला अधर में लटक गया। इस सेंटर में एथलेटिक्स, बॉक्सिंग और जूडो के खिलाड़ियों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। जून और जुलाई में प्रदेश के से जो है नब्बे खिलाड़ियों का चयन सेंटर के लिए किया गया है। तीन खे, खे, तीन खेलों के लिए तीस तीस खिलाड़ी चुने गए हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। अभी भी भवन ही यहाँ पे तलाशा जा रहा है विभाग की तरफ से। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हज़ारों अभ्यर्थियों ने दी पोस्ट कोड नौ सौ छियानवे की परीक्षा। शाम के सत्र में किया गया पोस्ट कोड एक हज़ार एक की परीक्षा का आयोजन। तो बात हो रही है कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की, तो इनकी इनकी तरफ से दो पोस्ट की लिखित परीक्षाओं का आयोजन रविवार को किया गया है।
और जिसमें सुबह के सत्र में पोस्ट कोड नौ सौ छियानवे जे ओ ए अकाउंट्स के तेईस पदों के लिए लिखित परीक्षा हुई और यह पद एच आर टी सी निगम में भरे जाने हैं, जिसके लिए प्रदेश भर से के तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस पदों को कॉल लेटर अभ्यर्थियों को जो है कॉल लेटर जारी हुए थे। इस परीक्षा के लिए प्रदेश भर में कुल चौदह केंद्र बनाए गए थे। यह परीक्षा हमीरपुर, कांगड़ा, मंडी, शिमला में बनाए गए केंद्रों में जो है आयोजित की गई। वहीं दूसरे सत्र में पोस्ट कोड एक हज़ार एक जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर एस सी वर्ग की एक पोस्ट के लिए कुल सात सौ चौबीस अभ्यर्थियों को कॉल लेटर जारी हुए थे। तो भी यहाँ पर परीक्षा शांतिपूर्वक ढंग से पूर्ण हुई है। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही, केंद्रीय विश्वविद्यालय में चार सौ सैंतालीस ने दी PHD की प्रवेश परीक्षा। तो हिमाचल प्रदेश केंद्रीय विश्वविद्यालय ने की ओर से रविवार को PHD प्रवेश परीक्षा का आयोजन दो सेंटरों पर किया गया था। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, शीतकालीन अवकाश वाले स्कूलों के छियासठ हज़ार छः सौ उनतीस विद्यार्थी देंगे परीक्षा। तीसरी में इक्कीस, पाँचवीं में बाईस और आठवीं के लिए पंजीकृत हैं साढ़े बाईस हज़ार बच्चे। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड जो है शीतकालीन अवकाश वाले विद्यार्थियों की तीसरी, पाँचवीं, आठवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षाएं नवंबर से दिसंबर में लेगा। छियासठ हज़ार से अधिक परीक्षार्थी परीक्षा में बैठेंगे, जिनके लिए शिक्षा बोर्ड और से की ओर से जो है प्रश्न पत्र मुहैया करवाए जाएंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही। तो दोस्तों ये इसमें थोड़ा सा बदलाव हुआ है, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो थर्ड फिफ्थ एट्थ नवंबर, तो ये आप देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा गया है state level tournament athletics judo yoga class chess yoga chess को ऑफ अंडर फोर्टीन, तो ये खेल यहाँ पे शीतकालीन होने हैं, ठीक है। इनका आयोजन शायद हो रहा होगा, तो इसकी वजह से जो है आ, होने वाली अवकाश शीतकालीन अवकाश वाले विद्यालयों आयोजित होकर करवाई जाने वाली तीसरी, पाँचवीं, आठवीं कक्षा के नियमित विद्यार्थियों के वार्षिक परीक्षाओं के संचालन हेतु तिथियों में जो है यहाँ पे संशोधन किया जा रहा है। तो पहले की तिथि थी ग्यारह अट्ठाईस नवंबर से छः दिसंबर तक आठवीं की परीक्षा का बात हो रही है यहाँ पे, बट अब जो है एक दिसंबर से नौ दिसंबर तक ये एग्ज़ाम आपके चलेंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, इनकी जो परीक्षा शेड्यूल है उसमें बदलाव हुआ है जो एचपी बोर्ड की तरफ से था, ठीक है। अब बात कर लेते हैं बीएड की। तो दोस्तों बीएड में आप जो है आज से एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए क्या करना है, आपको इनकी वेबसाइट के ऊपर जाना है। वो आपको जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो वो मैं आपको बता दूंगा कहाँ से कैसे क्या करना है, क्योंकि आज से उन्होंने बोला था कि आज से इक्कीस से छब्बीस तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो आज आपको मैं बता दूंगा, दोपहर तक आए, शायद नोटिफिकेशन आ जाए, फिर उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है। हाँ, आप पूछ रहे थे कि ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, दोस्तों ऑनलाइन ही होगा, ऑनलाइन ही आपको इसके लिए अप्लाई करना है, ठीक है। क्योंकि कल मैंने आपको बताया था, कल की वीडियो अगर आपने देखी है अच्छे से तो कल मैंने आपको बताया था कि ऑनलाइन ही अप्लाई आपको करना है, ठीक है। बाकी मैं पूरा बता दूंगा किस तरह से क्या करना है और कौन-कौन कर सकता है अप्लाई, वो भी वहाँ पे बताया गया था। कल की वीडियो अगर आपने आपने नहीं देखी सुबह वाले तो वो एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी मैं आज आपको बता दूंगा। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.